फ्रेंड्स, आज टॉपिक में बात करेंगे अमरूद के प्लांट को कैसे लगाना है और इसकी केयर किस तरीके से करनी है। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अनूप, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं Bagiya ki A B C. Friends, अमरूद के प्लांट को ग्रो करने के लिए अगर आप इसे बीज से ग्रो करना चाहते हैं, सीडलिंग करना चाहते हैं, तो आप इसे फरवरी और मार्च के समय में करिए। सबसे बेस्ट टाइम होता है अमरूद के सीड्स को लगाने का। इस समय पे बहुत अच्छे से इसकी ग्रोथ होती है। स्प्रिंग का सीजन बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है। लेकिन अगर आप इसे सीड से ग्रो करते हैं तो आपको फ्रूटिंग कम से कम आठ से दस साल में मिलेगी। सो बेस्ट रहेगा कि आप इसे कटिंग से, एयर लेयरिंग से, ग्राफ्टिंग से, किसी भी ऐसे मेथड से ग्रो करें, या फिर आप नर्सरी से एक प्लांट ला के लगाएँ किसी अच्छे फ्रूटिंग वाले प्लांट का, और वहाँ से फिर आप इसे ग्रो करें, तो इससे आपको जल्दी फ्रूटिंग मिलेगी। प्लांट आपका दो साल के अंदर में ही आपको फ्रूटिंग देना स्टार्ट कर देगा। प्लांट को लगाने के लिए आप किसी भी तरीके की मिट्टी यूज़ कर सकते हैं, चिकनी, रेतीली, दोमट मिट्टी, कोई भी मिट्टी में आप इसे लगा सकते हैं। किसी भी मिट्टी में आसानी से ग्रो कर जाता है। पी एच का लेवल भी इसे चार पॉइंट पाँच से लेकर सेवन के बीच में सूट करता है, तो आप किसी भी तरीके की मिट्टी में इसे लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। प्लांट को लगाते समय आपको इसमें ऑर्गेनिक कंपोस्ट का ही यूज़ करना है, काउडंग का यूज़ करना है, एक शेल का यूज़ करना है, या फिर आप टी जो है यूज्ड करी हुई उसको यूज़ कर सकते हैं। किसी को भी आप यूज़ कर सकते हैं या सारे को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं करना है। स्टार्टिंग में जब आप प्लांट को लगा रहे हैं तो आपको लगाते समय एक स्मॉल साइज़ के पॉट का ही यूज़ करना है। आप देखेंगे मैंने इस प्लांट को जब लगाया है तो लगाते समय मैंने इसमें आठ इंच के पॉट का ही यूज़ किया है। तो स्टार्टिंग में आपको एक छोटे से पॉट के अंदर में प्लांट को लगाना है, क्योंकि इसका रूट बॉल बहुत छोटा होता है। अगर आप नर्सरी से प्लांट को ला के लगाते हैं तो ऐसे में प्लांट जब तक एक मैच्योर प्लांट में नहीं कन्वर्ट हो जाता है तब तक आप इसे बिग साइज़ के पॉट में मत लगाइए। अगर आप इसे बड़े साइज़ के पॉट में स्टार्टिंग से ही लगाएंगे तो आपका प्लांट धीरे ग्रोथ करेगा, उसकी ग्रोथ स्लो रहेगी। तो इस बात को आपको ध्यान रख के प्लांट को लगाना है। प्लांट को लगाने के बाद में आपको इसे फुल सनलाइट में रखना है, जहां पे इसे सात से आठ घंटे तक की धूप मिल सके। अगर इतनी धूप इसे नहीं मिलेगी तो प्लांट सही तरीके से नहीं चलेगा। इसको रखने के लिए घर में बेस्ट डायरेक्शन है नॉर्थ साइड में आप रख सकते हैं, या फिर ईस्ट साइड में रख सकते हैं, या नॉर्थ ईस्ट में भी रख सकते हैं, यानी कि नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट, यहाँ पे कहीं पे भी रख सकते हैं। इस एरिया में रखने पे प्लांट पे आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे घर के अंदर में वास्तु के हिसाब से। अगर आप नॉर्थ इंडियन हैं तो आपको फरवरी और इसके साथ में जून, ये फेब और जून ऐसे दो मंथ है, इस समय में आपको प्लांट पे फ्लावरिंग मिलेगी। तो आपको साल में दो बार प्लांट पे फ्रूट्स खाने के लिए भी मिलेंगे। लेकिन कभी-कभी फ्रूट्स ड्रॉप होने लग जाते हैं, फ्लावर्स ड्रॉप होने लग जाते हैं, तो ऐसे में आपको प्लांट की सॉइल के अंदर में वुड ऐश का यूज़ करना है। वुड ऐश का यूज़ अगर आप प्लांट पे करते हैं तो ये फर्टिलाइज़र का भी काम करता है और फ्लावर ड्रॉप होने वाली प्रॉब्लम को कंट्रोल करने का काम भी करता है। प्लांट के ऊपर में कई बार चींटियों का अटैक भी हो जाता है, तो आपको प्लांट को सेफ करने के लिए चूने का यूज़ करना है। चूना आपको लेना है, पानी में घोल करके वीक में कम से कम दो बार प्लांट के ऊपर में अप्लाई करना है। तो जो चींटियाँ प्लांट के ऊपर में चिपकी रहती हैं, प्लांट को कमज़ोर करती हैं, वो इससे दूर भाग जाएंगी और प्लांट आपका पूरे तरीके से सेफ हो जाएगा। और इसके साथ में चूने में कैल्शियम भी होता है, तो ये प्लांट के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, अब टॉपिक में बात करेंगे प्लांट को कैसे लगाना है। प्लांट को लगाने के लिए सॉइल मिक्स रेडी कर लेना है। तीस परसेंट मैंने यहाँ पे सॉइल लिया है, तीस परसेंट लिया है सैंड, तीस परसेंट कंपोस्ट, दस परसेंट इसके अंदर में कोकोपीट, साथ में एक मुट्ठी के आसपास मैंने लिया है इसमें नीम खली, एक ग्राम फंगिसाइड, एक ग्राम एप्सम सॉल्ट और थोड़ा सा सिनेमन पाउडर। इन सभी को आपस में अच्छे से मिक्स करके फिर आपको प्लांट को लगाना है। प्लांट को लगाने के लिए पॉट को आपको रेडी कर लेना है। पॉट में नीचे सारे ड्रेनेज होल ओपन होने चाहिए। नीचे थर्माकोल के टुकड़े लगा लेना है अगर आप प्लास्टिक का पॉट यूज़ कर रहे हैं। नीचे थोड़ा सॉइल फिल करने के बाद में एक बार आपको ऐसे प्लांट को रख के देख लेना है पॉलीथीन के साथ में ही इसकी हाइट कितनी रखनी है उस हिसाब से आपको नीचे सॉइल डालना है। तो अभी थोड़ा सा और इसे डालना पड़ेगा सॉइल इसके अंदर में। अब एक बार प्लांट को रख के चेक कर लेंगे। करीब आधा इंच के आसपास स्पेस होना चाहिए यहाँ पे, तो ये बिल्कुल सही है। अब इसके अंदर में पॉलीथीन निकाल के प्लांट को रख देते हैं। प्लांट आपका सेंटर पे होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है, जिससे चारों तरफ इसकी रूट्स का ग्रोथ होगा और प्लांट भी आपका स्टेबल रहेगा। सो फ्रेंड्स, प्लांट को लगाने के बाद में इसे एक बार ऐसे ठोक के आपको इसकी सॉइल को सेट करके फिर इसमें वाटरिंग आपको कर देनी है। सो फ्रेंड्स, प्लांट को वाटरिंग करके आपको इसे फुल सनलाइट में रख देना है। पानी इसमें रेन वाटर ही देना है, अभी बारिश समय में बारिश का पानी सबसे ज़्यादा बेस्ट है। और इसके साथ में इस बात का ध्यान रखना है कि ड्रेनेज होल से पानी बाहर आ जाना चाहिए, इतना आपको वाटरिंग इसमें करना है। सो फ्रेंड्स, टॉपिक को मैं यहीं पे इस इन्फॉर्मेशन के साथ में वाइंड अप कर रहा हूँ। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी मुझे आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। टिल then के लिए friends, bye bye, thank you, happy gardening.